हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Tips N Tricks में। आ, तो फ्रेंड्स, StarMaker के न्यू अपडेट के साथ क्रेजी मॉन्स्टर में भी कुछ नया अच्छा देखने को मिला है, वही बताने के लिए मैं आपको इस वीडियो में आई हूँ। तो आइए चलिए देखते हैं और उसका क्या फ़ायदा है वो भी जानते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो कि ये जो है मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखा रही हूँ हमारे रिकास्ट का। और रिकास्ट में आप लोग सब जानते हो पहले कि हमें जो रिकास्ट के दौरान जो हम आर वेपन के रिकास्ट करते हैं उसमें attack bonus, crit damage, crit rate, combo rate, ये सब देखने को मिलता था। बट अब जो है आ, तीन चार चीज़ें और भी इंक्लूड हुई हैं इसके अंदर, और जो हमारे पीवीपी से भी रिलेटेड हैं और जो हमको बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुँचाएंगी। तो आप देख रहे हो कि इस स्क्रीनशॉट में आपको नज़र आ रहा है कि स्पीड बोनस दिखाई दे रहा है। स्पीड बोनस जो आपको आ, हमारे बैग में जब हम देखते हैं तो एसपीडी के फॉर्म में दिखता है, है ना। तो ये स्पीड बोनस वो है। उसके साथ ही मैं आपको और भी स्क्रीनशॉट्स दिखाती हूँ, फिर आपको रिकास्ट करके भी दिखाती हूँ। आप देखिए कि यहाँ आपको दिख रहा है एचपी बोनस, जो हमारा एचपी रहता है, तो एचपी बोनस जो है 2515 मिल रहा है हमको, है ना। एट्रीब्यूट्स जो हैं आप देख रहे हैं कि एट्रीब्यूट्स भी बड़े हैं उसमें, और एचपी बोनस जो है हमको इतना मिल रहा है। That means हमारा एचपी जो बढ़ता है किससे, हमारे आर्मर से, और एचपी परसेंटेज बढ़ता है हमारा हेल्थ से। तो एचपी बोनस जो है हमको रिकास्ट के दौरान मिल सकता है। तो हमारा यदि आर्मर और ये इतना मजबूत नहीं है, या फिर कई बार ऐसा भी होता है कि हमारे पास अभी आर्मर आया ही नहीं है, तो जो है आपका एचपी बोनस आप स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं अपने इन्हीं इक्विपमेंट की सहायता से जो आपके पास पहले से हैं उनको रिकास्ट करके। तो आप I think ये चीज़ समझ गए होंगे। और भी चीज़ें दिखा देती हूँ आपको और क्या आया है। तो आप यहाँ देख रहे हो कि एचपी बोनस परसेंटेज आपको दिख रहा है, है ना। तो एचपी बोनस परसेंटेज भी है जो हमारा हेल्थ से बढ़ता है, तो वो चीज़ भी जो है आपको रिकास्ट के दौरान मिल सकती है। तो इन्होंने रिकास्ट जो है वो भी काफ़ी इफेक्टिव बना दिया है हमारे पीवीपी के नज़रिए से भी। और एसपीडी में आपको बता दूं कि एसपीडी बढ़ने से जो है पीवीपी में बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। तो ये जो अपडेट है ये बहुत अच्छा है। अब मैं आपको जल्दी से रिकास्ट करके भी बताती हूँ। आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए रिकास्ट पर, क्योंकि अब अक्सर मैंने देखा है कि रिकास्ट जो है वो प्रॉपर तरीके से नहीं किया जाए तो जो है आप प्रॉपरली उस चीज़ को जब तक समझ कर नहीं करेंगे तब तक आपको जो है वो रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे। इसलिए लोग कहते हैं कि मेरे पिछले वीडियो में कई लोगों ने कमेंट किया कि नहीं एसआर ही सही है, बट यदि आप मेरे पिछले वीडियो को ध्यान से देखेंगे आ, उसका जो है आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आप स्क्रीन पर जो है उसका थंबनेल देख रहे हैं, तो आप ये वाला वीडियो ज़रूर देखिए, क्योंकि इससे जो है आपके बेसिक कंसेप्ट क्लियर होंगे कि किस तरीके से एस आर वेपन अच्छा है और किस तरीके से आर वेपन अच्छा है, किन कंडीशंस में अच्छा है, है ना। तो उन चीज़ों पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है कि यदि आप वो चीज़ इफेक्टिव नहीं कर पाए, आपको रिकास्ट जो है इफेक्टिव ली नहीं करते आया, तो डेफिनेटली जो है आपका आर वेपन जो है उतना स्ट्रॉन्ग नहीं बनेगा।
जितना कि जो है आ, मैं इफेक्टिवली यूज़ कर रही हूँ। तो आप लोग कोई भी डाउट हो रिकास्ट को लेकर आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में पूछिए, डेफिनेटली जो आपकी हेल्प करने के लिए मैं अगले वीडियोज़ में ज़रूर आपको वो बताऊँगी। तो चलिए अभी मैं आपको रिकास्ट करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए मैं आपको अपनी एक आईडी में ले आई हूँ जहाँ रिकास्ट करना है। अभी आप देख रहे हो कि इसमें एक सिंगल रिकास्ट किया हुआ है और ये फाइव स्टार हो चुका है। तो मैं इसको रिकास्ट करती हूँ, आपको दिखा भी देती हूँ। आप देख रहे हो अभी क्रिट डैमेज मैंने 54% ले रखा था। अब क्या करना है, जब हमको करना होता है, है ना, तो आप जब देख रहे हो कि अभी जैसे आ, मैं आपको पहले रिप्लेस एट्रीब्यूट करके बताती हूँ। तो ये देखिए रिप्लेस एट्रीब्यूट कर लिया मैंने, है ना। तो अब ये इधर आ गया, that means ये जो है मेरे एट्रीब्यूट्स में ऐड हो गया। अब हमको ये कोशिश करना है कि हमारे एट्रीब्यूट्स भी बढ़ जाएं और साथ में हमको आ, ऐसी चीज़ें मिले जिससे हमारा अटैक जो है बहुत पावरफुल मिल बन जाए। आप देख रहे हो कि अभी मेरे पास जो है काफ़ी रिकास्ट स्टोन है तो मैं इजीली कर सकती हूँ। तो ये कॉमन रिकास्ट को मैंने करती गई, है ना। हमको करते जाना है जब तक हमको ज़्यादा ना मिले। अब आप देख रहे हो यहाँ टू नाइन ज़ीरो फाइव का एट्रीब्यूट आया है, साथ में कॉम्बो रेट मिला है मुझे, स्पीड बोनस सेवेंटी थ्री मिला है। ओके, तो मैं पहले आपको चल के बैग में दिखाती हूँ स्पीड कितना है, फिर हम देख लेते हैं कि कितना। अभी आप देख रहे हो कि स्पीड जो है हमारा आ, कितना है, टू सिक्सटी सिक्स का है। अब यदि हम ये रिकास्ट लेते हैं, अभी लिया नहीं है हमने, है ना। अब मैं यदि ये री, वाला रिकास्ट लेती हूँ, वापस रिकास्ट में चलती हूँ, यदि मैं इस रिकास्ट को लेती हूँ तो आप देखना ये रिप्लेस एट्रीब्यूट किया मैंने, ये कंफर्म किया, तो ये देखिए अब मेरे एट्रीब्यूट्स भी जो है बढ़ गए हैं, टू नाइन ज़ीरो फाइव हो गया है, पहले की तुलना में बढ़ गए हैं। और साथ में जो है आ, मेरा क्रिट डैमेज हट गया होगा, साथ में कॉम्बो रेट जो है मेरे पास ये आया है और स्पीड बोनस ये आया है। ये मैं फ़िलहाल आपको सिर्फ करके बता रही हूँ, अभी मैं इस पर स्टेबल नहीं रहूँगी, मैं डिसाइड करती हूँ सब चीज़ें सोचकर। अब आप देख सकते हो कि यहाँ जो मेरा एसपीडी आ गया है थ्री थर्टी नाइन हो गया है। तो आप ये समझ सकते हो कि ये किस तरीके से वर्क करता है, है ना। तो आपका एसपीडी जो बढ़ाना है, एचपी बढ़ाना है, तो आप इससे इजीली कर सकते हो। और इससे आपके जो है आपका एट्रीब्यूट बढ़ने से आपका जो है पावर हैंड जो है वो जो है बहुत पावरफुल हो जाता है। अब मैं देखिए मैं इस तरीके से भी डील करती हूँ, वो भी मैं आपको बताती हूँ। ये भी एक राज, राज तो नहीं कह सकती बट एक लॉजिकल चीज़ है जिसको मैं इम्प्लीमेंट करती हूँ और मैं आपको भी ये शेयर करती हूँ कि देखिए अभी जैसे मैंने उसको रिकास्ट कर लिया है ना। अब रिकास्ट करने पर क्या हुआ, मेरा एसपीडी बढ़ गया और मेरा पावर हैंड भी बढ़ गया। अब पावर हैंड बढ़ने के साथ मैं सबसे पहला काम करती हूँ कि मैं जाती हूँ अपने एडवेंचर में और अपने एडवेंचर लेवल जो है क्रॉस करती हूँ, है ना। क्योंकि हमारा जैसे ही पावर हैंड मजबूत होता है तो हमारा एडवेंचर लेवल जो है वो कंप्लीट हो जाता है। Got it. तो अब एडवेंचर पे चलते हैं। वो मेरा ऑफलाइन ई एक्स पी आया था तो वो मैंने ले लिया, है ना। अब ये एडवेंचर पर चलते हैं। अब आप देख रहे हो कि फाइव ऑब्लिक फाइव है, है ना। अब sixty six thousand seven hundred ninety two का जो है वो है मेरे पास, है ना। और अभी यहाँ सिक्सटी टू पे है, तो मेरे एडवेंचर जो है पाँच राउंड आराम से निकल जाएंगे। तो मैं आपको ये बता रही हूँ कि मैं सबसे पहले एडवेंचर पे जाती हूँ, ओके। तो एडवेंचर जाके मैं उसको पहले एडवेंचर कंप्लीट कर लेती हूँ। एडवेंचर कंप्लीट करने के बाद अब आ, मैंने क्या बढ़ाया, अपना एस पी डी बढ़ाया, तो उससे मेरा क्या होगा, मेरा पी वी पी भी स्ट्रॉन्ग होगा, क्योंकि एस पी डी बढ़ने से जो है पी वी पी काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है, एच पी बोनस और हमारा स्पीडी बढ़ने से हमारा पीवीपी काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहता है। तो मैं उसके साथ में ही क्या करूँगी, मैं अपना पीवीपी भी कर डालूंगी, ठीक है। अब पीवीपी भी कर लिया मैंने, एडवेंचर राउंड भी आज के क्लियर कर लिए। अब मान लीजिए मुझे लगता है कि मेरा जो रात का मैच है, दैट मीन्स हमारा कॉम्बैट है या हमारा बॉस है, अब उसमें जो है मुझे वो वाले वो नहीं चाहिए, आ, जो मैंने रिकास्ट किया है वो मुझे नहीं है। मुझे आ, आप देख रहे हो मेरे पास क्रिट डैमेज ज़ीरो परसेंट हो गया है, मुझे नहीं चाहिए, मुझे क्रिट डैमेज चाहिए ही, क्योंकि मुझे पता है कि क्रिट डैमेज जो है अपने आप में बहुत इफेक्टिव है और मेरा आज का पीवीपी वगैरह का काम हो गया है। तो मैं क्या करूँगी, तो मैं ये करूँगी कि मैं ये वाला जो आ, मैंने रिकास्ट लिया है इसको चेंज करूंगी, है ना। तो अभी चेंज करने के लिए आ, अभी नहीं करूंगी, अभी देखिए मैं करती जाऊंगी, है ना। अब देखिए क्रिट डैमेज फोर्टी परसेंट आया, मुझे नहीं चाहिए। अब टू सेवन फोर सिक्स, इसमें आप देख रहे हो कॉम्बो रेट आए दोनों, कॉम्बो रेट दोनों आए हैं, इफेक्टिव है, बट मुझे नहीं चाहिए, अभी मुझे क्रिट डैमेज की ज़रूरत है, है ना। तो क्रिट डैमेज की ज़रूरत है, मैं और आगे बढ़ूंगी। ये अटैक बोनस आया, देखिए स्पीड बोनस और ज़्यादा बढ़ गया, यहाँ एटी फाइव आया और अटैक बोनस के साथ में आया है ये, वहाँ कॉम्बो रेट के साथ आया था। तो ये हमको ये देखना पड़ेगा कि हमको किस चीज़ की ज़रूरत है रिकास्ट में। आप दिन भर में कितनी बार भी रिकास्ट कर सकते हैं अपनी आवश्यकताओं के अनुसार। जब आपको जिस चीज़ की ज़रूरत हो, जब आपको एडवेंचर लेवल कंप्लीट करना हो तो आपको एट्रीब्यूट्स की ज़्यादा ज़रूरत है, आप एट्रीब्यूट्स उस तरीके से लीजिए। आपको जब क्रिट डैमेज की ज़रूरत है तो आप उस तरीके से डील कीजिए। होप मेरी बातें जो है आप समझ गए होंगे और मैं इस तरीके से डील करती हूँ। तो अभी मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं लेती हूँ और आप ये जो चीज़ें हैं आप समझ गए होंगे कि किस तरीके से आपको देखना है और कहाँ आपकी आवश्यकता के अकॉर्डिंग जो है आप उस पर आगे बढ़ेंगे। और साथ में एट्रीब्यूट्स का भी ख्याल रखिए कि आपके एट्रीब्यूट्स बहुत ज़्यादा कम ना हो, एट्रीब्यूट्स बैलेंस्ड रहें, वो चीज़ें भी आपको ध्यान रखना है। अब आपको चार्ज अटैक चाहिए, आपको क्रिट डैमेज चाहिए, ये सब जो है आप अपने आप डिसाइड करेंगे, है ना। तो होप आप फ्रेंड्स समझ गए होंगे कि किस तरीके से जो है आपको रिकास्ट करना है। और भी कोई प्रॉब्लम्स हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए। और मैंने जो आपको ये बताया है आपको कैसा लगा और आप क्या सोचते हैं इस बारे में, कमेंट बॉक्स में अपने व्यूज़ ज़रूर शेयर कीजिए और अपने फ्रेंड्स को जो है ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए। यदि वो क्रेजी मॉन्स्टर खेलते हैं और नहीं खेलते हैं तो उनको भी बताइए कि क्रेजी मॉन्स्टर खेलने के कितने फ़ायदे हैं। ट्रेन रेस खेलने से सिर्फ हमको 54 स्टार्स मिलते हैं और क्रेजी मॉन्स्टर खेलने से हमको फैमिली EXP का जो है भंडार मिलता है, तो ज़रूर खेलना चाहिए फ्रेंड्स। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye all, take care, keep singing, keep shining, stay musical with me.